नमस्कार फ्रेंड, टॉपिक है डिस्कशन के लिए हमारे पास evolution of the concept of the human rights या ह्यूमन राइट का जो कंसेप्ट है उसका विकास कैसे हुआ। अगर बात करें दोस्तों वर्ड Human Rights की कि ये मानव अधिकार ये शब्द अपने आप से कहाँ आया है, तो इसका क्रेडिट जाता है एक इंग्लिश पर्सन को जो कि इंग्लैंड में पैदा हुए थे पर डेथ उनकी अमेरिका में हुई थी। वहाँ उन्होंने काफ़ी सारा काम किया। उन्होंने एक ट्रांसलेशन किया था फ्रेंच डिक्लेरेशन का, जिसे कि rights of the man and citizen जाना जाता था। और उस वक्त ह्यूमन राइट शब्द जो था उसको नेचुरल लॉ और राइट्स ऑफ मैन भी कहा जाता था। तो नेचुरल लॉ जो था उसमें अपने आप में बहुत से डिफेक्ट आ चुके थे, और जब इसको राइट्स ऑफ मैन कहा गया तो वो सिर्फ एक जेंडर बायस हो गया कि भाई राइट्स ऑफ मैन ही क्यों, वुमेन क्यों नहीं। तो इसलिए फिर इसको कंसेप्ट दिया गया Human Rights का कि भाई जितने भी ह्यूमन हैं उनके राइट्स। हालांकि अगर इस टर्म के पॉपुलर होने की या प्रसिद्ध होने की बात करें तो उसके लिए क्रेडिट जाता है ट्वेंटियथ सेंचुरी को, यानी कि ट्वेंटियथ सेंचुरी या बीसवीं शताब्दी में ही ये जो शब्द था Human Rights, ये बहुत बड़े पैमाने पर फैला, ये सुनने को भी मिला और इस पे जो फिलोसफर थे या जूरिस्ट थे या और जो ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट थे उन्होंने बहुत सारा काम किया, उस पर बुक्स लिखी और उसकी आइडियोलॉजी को समझा और इंटरनेशनली इसको फैलाया भी। इसके बारे में पहले भी कह चुका हूँ दोस्तों कि ये मानव अधिकार का जो हमारे पास अभी कंसेप्ट है या लेटेस्ट कंसेप्ट जो है ह्यूमन राइट का, ये जो है वेस्टर्न वर्ल्ड की देन है। तो बड़ी ऑब्वियस सी बात है कि अगर ये वेस्टर्न वर्ल्ड की देन है तो इसका जो इवोल्यूशन है या इसकी जो विकास है वो भी वेस्टर्न वर्ल्ड में ही हुआ होगा। और अगर एंशिएंट टाइम यानी कि प्राचीन समय की बात करें तो ये जो कंसेप्ट था ह्यूमन राइट का, ये सिविलाइजेशनल भी था, ये रिलीजियस भी था और ये फिलोसफिकल भी था। यानी कि जो सभ्यताएं थी उसमें भी इसको इंक्लूड किया जाता था, रिलीजियस या धर्म जो था उसमें भी इसका कंटेंट जो था वो मौजूद था, और फिलॉसफी या जो फिलोसफर होते थे उसमें भी ये चीज़ें इंक्लूड की जाती थी। क्योंकि पुराने समय में अगर Human Rights देखा जाए जो आज का मैकेनिज्म है वैसा तो नहीं था, तो इसलिए उस टाइम की जो पॉपुलर जो एक कह लीजिए कि फिनोमिनन थे या जो एक तरह से पॉपुलर विचार थे फिलोसफी का, धर्म का, या फिर वो सिविलाइजेशनल हो, तो वो जो सारी चीज़ें थी उनमें Human Rights जो आज है हमारे वो डायरेक्टली इनडायरेक्टली आपको देखने को मिलते थे। तो उसको भी हम कह सकते हैं कि वो evolution of the human right था, पर क्योंकि वो एक प्राचीन समय की बात थी, आज जो हमारे पास है ह्यूमन राइट का कंसेप्ट, इसका जो विकास देखना हो हमें तो हमें यूरोप और अमेरिका पर फोकस करना पड़ेगा। तो चलिए देखते हैं कि यूरोप और अमेरिका में ऐसी कौन सी इवेंट्स या घटनाएं हुई जिनके कारण कि आज की डेट में जो मॉडर्न ह्यूमन राइट का कंसेप्ट है वो डेवलप हुआ। सबसे पहले इसमें मैग्ना कार्टा, जिसके बारे में आप सभी लोगों ने सुना होगा। ये सत्तर क्लॉजेस का एक दस्तावेज था जो कि लैटिन भाषा में लिखा गया था। इस इंस्ट्रूमेंट में दोस्तों जो बैरन्स थे इंग्लैंड के, या जिनको सामंत कह लीजिए, नवाब कह लीजिए, उन्होंने कुछ कंसेशन या विशेष छूटें ली थी किससे, किंग से।
तो यहाँ पर आप थीम देखें मैग्ना कार्टा का, तो वो ये था कि किंग की जो आर्बिट्रेरी पावर है, ठीक है ना, उस वक्त किंग जो थे या राजा जो थे वो निरंकुश होते थे, राजा ने जो बोल दिया वही सही। उस आर्बिट्रेरी पावर पर एक तरह का चेक लगाया गया था और अपने लिए कुछ छूट हासिल की गई थी। और मैग्ना कार्टा ने ही ज्यूरी सिस्टम जो था उसको इंट्रोड्यूस किया था, जो कि आर्बिट्रेरी अरेस्ट या डिटेंशन से प्रोटेक्ट करता था। तो इस तरह से जो मैग्ना कार्टा था उसने क्या किया, किंग या राजा की जो पावर थी, या हम कह लीजिए आज के दौर में देखा जाए तो स्टेट, उसकी पावर जो थी उसको कहा कि भाई आर्बिट्रेरी नहीं हो सकती, इस पर भी चेक लगाए जा सकते हैं और कुछ फ्रीडम जो है इसको अपने लोगों को देनी पड़ेगी। हालांकि ये बहुत सिलेक्टिव थी, ये सिर्फ बैरन्स या सामंत या नवाब जो थे उनके लिए थी। बाद में दोस्तों हालांकि मैग्ना कार्टा में भी बहुत से मॉडिफिकेशन किए गए, जैसे कि मैंने कहा कि ये था एलीट के लिए, एलीट ने अपने लिए कुछ जो राइट थे वो हासिल किए। लेटर ऑन बहुत सी ऐसी घटनाएं हुई जिनकी वजह से ये जो राइट्स का कंसेप्ट था वो आम जनता तक पहुंचा, जिनमें कि पिटीशन ऑफ the right और बिल ऑफ द राइट जो थे वो दो इंपॉर्टेंट इवेंट थे। पिटीशन ऑफ द राइट जिसको कि क्राउन प्रोसीडिंग के नाम से भी जाना जाता है, उसमें अधिकार दिया गया कि आप स्टेट, किंग या इस तरह को कोई भी राजा हो उसके खिलाफ भी अगर वो गलत होता है तो आप एक्शन ले सकते हो। जैसे कि आज हम स्टेट के खिलाफ एक्शन लेते हैं, अगर स्टेट कोई गलती करती है तो हम स्टेट के खिलाफ जाते हैं। तो यही कंसेप्ट था कि भाई अगर किंग या उसके जो ऑफिशियल्स हैं अगर वो कोई गलती करते हैं तो क्या होगा कि हम उसके खिलाफ एक्शन ले सकते हैं। Later on bill of rights आया, जिसमें कि इंग्लैंड के लोगों के फंडामेंटल राइट लिखे गए, जैसे कि हमारे फंडामेंटल राइट कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट थर्ड के अंडर है। तो ये जो है बिल ऑफ राइट, ये एक तरह से आप कह लीजिए कि एक डॉक्यूमेंट था जिसने कि इंग्लैंड के बहुत से लोगों को फंडामेंटल राइट या दूसरे तरफ में हम कह सकते हैं Human Rights दिए। इसके बाद नंबर आता है फ्रेंड्स अमेरिका का, जिसने कि अपने संविधान में फंडामेंटल राइट्स इंक्लूड किए। तो इसके लिए भी हम कह सकते हैं कि ये फंडामेंटल राइट या ह्यूमन राइट की तरफ एक कदम और बढ़ाया गया। इसके बाद फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ, जिसमें कि इक्वलिटी, लिबर्टी, फ्रेटर्निटी का नारा दिया गया, तो उससे इसको और बढ़ावा मिला। फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद बहुत सी ऐसी कंट्री थी जिन्होंने अपने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में फंडामेंटल राइट या Human Rights का कंसेप्ट जो था उसको इंट्रोड्यूस करना शुरू कर दिया। तो कुल मिलाकर हम ये कहें कि एक जो अनुभव करना कि भाई हम ह्यूमन बीइंग हैं, हम मानव हैं और हमारे पास इस तरह के फंडामेंटल राइट्स होने चाहिए और उनकी एक बहुत बड़ी सैंक्टिटी होनी चाहिए, उनको डॉक्यूमेंट में लिखना चाहिए, उनकी प्रोटेक्शन होनी चाहिए। अगर कोई वायलेट करता है तो उसमें कंपनसेशन या दूसरे आदमी को जो वायलेट कर रहा है उसको पनिशमेंट भी दी जा सकती हो। यानी कि इस तरह की घटनाएं या इवेंट्स कह लीजिए वो कोई एक साल या दस साल या बीस साल में नहीं हुई, वो काफ़ी सालों या काफ़ी सदियों से होती होती हुई आज हमारे पास पहुंची हैं, जिसमें कि first world war, second world war का भी बहुत बड़ा योगदान है और भी कई चीज़ें हैं। तो हम कह सकते हैं कि ये जो था विकास था मॉडर्न डे ह्यूमन राइट या मॉडर्न डे जो हमारे पास मानव अधिकार हैं उनका, यानी कि देखा जाए तो ये स्ट्रगल है लोगों का अपनी आइडेंटिटी जो है उसको इंश्योर करने के लिए, अपनी जो इम्पोर्टेंस है उसको इंश्योर करने के लिए काफ़ी हद तक जो चीज़ें हैं वो इम्प्रूव्ड भी हुई हैं, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। हाँ, अगर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर देखा जाए तो कई तरह की चुनौतियाँ भी हैं जिनके बारे में हम कह सकते हैं कि भाई अगर इसको पूरी तरह से एक जस्टिसेबल वे में पूरे all over the globe implement करना हो तो उसमें फिर कई तरह की प्रॉब्लम है, उनके समाधान भी हैं, तो कई तरह की चीज़ें उसमें इंक्लूड हैं। पर यही जो एवोल्यूशन है मॉडर्न डे ह्यूमन राइट के कंसेप्ट का वो रहा है और उसकी शुरुआत जो थी वो वेस्टर्न वर्ल्ड या जो पश्चात कंट्री हैं उनमें हुई थी। धन्यवाद।